नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। team india ने वर्ल्ड कप जीत लिया है। वर्ल्ड कप जीतने के बाद जश्न मनाया जा रहा है। लगातार जश्न की तस्वीरें आप देख रहे हैं। team india के सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो वहीं कप्तान रोहित शर्मा की तारीफ हो रही है, जमकर रोहित शर्मा की तारीफ हो रही है, क्योंकि रोहित शर्मा ने इस पूरे टूर्नामेंट में जोश और जज्बा ऐसा दिखाया है कि team india को वर्ल्ड कप जिताकर होश लिया। रोहित शर्मा ने पूरे टूर्नामेंट में ना केवल बल्ले से बल्कि कप्तानी से भी वो चाल चली है, वो दम दिखाया है कि जिसकी इस वक्त तारीफ हो रही है। रोहित शर्मा इस वक्त भारत के महान कप्तानों में शामिल हो गए हैं। लगातार रोहित शर्मा की तारीफ की जा रही है, लगातार रोहित शर्मा की, को लेकर बड़ी-बड़ी बातें की जा रही है। लेकिन जब team india को रोहित शर्मा ने वर्ल्ड कप जिताया, उसके बाद में एक तस्वीर आई। ये तस्वीर आप देख रहे होंगे कि रोहित शर्मा पिच पर बैठ गए थे और पिच पर बैठने के बाद रोहित शर्मा ने जो पिच की मिट्टी थी उसको अपनी जीभ से लगाया, उसको चखा। अब जैसी ये तस्वीर आई, एक खतरा मंडराने लगा, रोहित शर्मा की जान को लेकर खतरा मंडराने लगा। अब वो खतरा क्या है? दरअसल रोहित शर्मा क्या पिच की मिट्टी को जीभ से लगाने के बाद कोई खतरा मोल ले बैठे हैं? क्या कोई बहुत बड़ी गलती कर बैठे हैं? क्या रोहित शर्मा पिच को समझ नहीं पाए? क्या रोहित शर्मा ने गलत मिट्टी को मुंह में ले लिया? क्योंकि अब जो रिपोर्ट मैं आप लोगों को बताने वाला हूं वो रिपोर्ट सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे और कहेंगे कि वास्तव में रोहित शर्मा ने भावुक होकर, क्योंकि भावनाओं में आकर यह काम किया गया था, यह कोई प्री प्लान्ड नहीं था, यह केवल रोहित शर्मा की भावनाएं थी कि इस पिच ने मुझे कामयाब बनाया है, इस पिच ने मुझे वर्ल्ड कप जिताया, तो इस पिच को मैं चूम लूं। यह केवल एक खिलाड़ी के अंदर, एक कप्तान के अंदर कुछ आ, सेकंड में एक भावनाएं आती है और भावनाओं के तहत रोहित शर्मा ने यह काम कर दिया था। लेकिन अब जब डॉक्टर से सलाह ली गई कि क्या रोहित शर्मा ने पिच की मिट्टी को जीभ से लगाकर ठीक किया, क्या स्वास्थ्य के हिसाब से यह रोहित शर्मा का फैसला ठीक था, क्या इस तरीके के सेलिब्रेशन होने चाहिए, क्या आगे भी कैप्टन इस तरीके के सेलिब्रेशन करने चाहिए, कैप्टन को करना चाहिए? क्योंकि रोहित शर्मा ने एक बार किया है, अब हो सकता है कि आपको आगे भी किसी वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम के कप्तान का ऐसा रिएक्शन देखने को मिले। हो सकता है कि किसी द्विपक्षीय सीरीज में जीतने के बाद कैप्टन पिच की मिट्टी को इस तरीके से चूमता हुआ नजर आए। तो क्या यह ठीक है? क्या यह कदम उठाना ठीक है? पिच की मिट्टी को चूमना ठीक है? यह एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या रोहित शर्मा ने अपनी सेहत के साथ कोई खिलवाड़ तो नहीं कर दिया? क्योंकि अब जो डॉक्टर से सलाह ली गई, डॉक्टर्स ने बताया, डॉक्टर्स का कहना है कि भाई साहब ये पिच है, ये कोई साफ मिट्टी तो है नहीं, यहां पर खिलाड़ी आते भी हैं जाते भी हैं, खिलाड़ियों के जूते भी पड़ते हैं इस पिच पर, और ये पिच जो है वो काली मिट्टी की बनाई जाती है, मिट्टी की बनाई जाती है, उस उस पर अलग अलग तरीके के केमिकल डालकर इस पिच को मतलब बनाया जाता है। तो ऐसे में इस पिच की मिट्टी को चखना खाना जो है वो जाहिर तौर पर किसी भी इंसान की सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। वैसे भी मिट्टी खाना, जब बच्चे, आप लोग जानते होंगे, जब बच्चे मिट्टी खाते हैं तो मिट्टी खाना वैसे भी सेहत के लिए नुकसानदायक बताया जाता है। कहा जाता है कि मिट्टी खाने वाले बच्चे के पेट में कीड़े भी हो जाते हैं, सेहत के साथ खिलवाड़ होता है अगर मिट्टी आप खाते हैं। तो जाहिर तौर पर मिट्टी को चखना या खाना, हालांकि ये बात नहीं कही जा सकती रोहित शर्मा ने उस मिट्टी को खाया था, ऐसा ऐसा लग रहा है तस्वीरों को देखकर कि शायद उस मिट्टी को केवल चखा है, केवल अपने जीभ से केवल लगाया था, बाकी रोहित शर्मा ने उस मिट्टी को खाया नहीं था, केवल ये फीलिंग लेने के लिए कि हाँ ये वो मिट्टी है जिसने मुझे एक महान कप्तानों की लिस्ट में लाकर खड़ा कर दिया। लेकिन जाहिर तौर पर इस तरीके के सेलिब्रेशन को लेकर जो है वो सवाल खड़े हो रहे हैं कि इस तरीके का सेलिब्रेशन किसी भी खिलाड़ी के सेहत पर नुकसान दे सकता है, किसी भी खिलाड़ी की सेहत के साथ नुकसान दायक ये सब हो सकता है और सेहत के साथ खिलवाड़ ऐसा ना किया जाए, सेहत के साथ इस तरीके का खतरा मोल ना लिया जाए जिस तरीके से रोहित शर्मा ने किया। हालांकि ये कोई प्री प्लान, मैं पहले ही बता चुका हूं, कोई प्री प्लान नहीं था, केवल रोहित शर्मा ने बताया भी था जब मोदी जी से बात कर रहे थे कि केवल मेरे अंदर एक इमोशन आया और मेरी भावनाएं ऐसी आई कि मुझे इस पिच को चूम लेना चाहिए और मैंने ये काम कर दिया। इसका कोई प्री प्लान नहीं था, ना ही मैंने सोचा था ऐसा, बस केवल अपनी भावनाओं पर काबू में नहीं रख पाया, मैंने पिच को चूम लिया। लेकिन जाहिर तौर पर जो डॉक्टर्स का कहना है कि ये सेहत के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ है, इस तरीके का आपको नहीं करना, क्योंकि मिट्टी साफ नहीं है, आप ये गंदी मिट्टी है, यहाँ पर खिलाड़ियों के जूते भी पड़ते हैं, यहाँ पर अलग अलग तरीके का केमिकल डाल के इस पिच को बनाया भी जाता है, इस पिच को अलग अलग तरीके से इकट्ठा बनाए बनाने के दौरान बहुत सारी चीजें और भी इकट्ठी की जाती है, मिलाया जाता है। तो जाहिर तौर पर इस तरीके से पिच को चूमना, मिट्टी को खाना, ये सेहत के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ है। आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि इस तरीके का सेलिब्रेशन होना चाहिए और क्या या फिर इस पर रोक लगनी चाहिए? कमेंट करके अपने यहाँ जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अपडेट लगातार मिलते रहेंगे। Thank you very much.